दोस्तों चीन के हुबोई ब्रांद के वोहान से पहले जान लेवा कोरोना वाइरस की चपेट में पूरी दुनिया आ चुकी है इस वाइरस से अब तक 30,000 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है और लाखों लोग बीमार हैं इसी पीच कोरोना की वो पहली मरीज भी सामने आ गई है जिससे पहले हुबोई और पूरी दुन्या में एक ख़दरनाक वाइरस पहल गया चीन के बदनाम हुनान बजार में समुद्रिक एकड़ा बेचने वाली 57 वर्षय महिला वेई गुजियान कोरोना की पहली मरीज थी कथे तोर पर वेई के सद काम करने वाली उसकी बेटी एक भतीजी और उसका पती भी इस ख़दरनाक वाइरस की चपेट में आए वेई को लगा था कि उन्हें सीजनल फ्लू है और वो एक छोटे से प्लीनिक में गई उन्हें इंजेक्शन लगाया गया लेकिन रहत नहीं मिली वो मार्केट में सामान पेचती रही पांच दिनों के बाद हालत खराब होने पर वो वहान के ही एक बड़े अस्पताल में गई कोरोना के संक्रमां के बाद वहान के इस सीपूड मार्केट को अनिष्चत कालकले बंद कर दिया गया वेई ने बताया कि अगर च्चिन सरकार तुरंट कारवाई करती तो कोरोना वाेरस को फैलने से रोक सकती थी वेई को कोरोना का पेशेंट जीरो माना जा रहा है हाला कि अभी इसको लेकर स्पष्टता नहीं है कि क्या वे कोरोना की पहली मरीज है चीन की मीडिया में किसी 70 साल के शक्स को पहला मरीज पताया जा रहा है मेडिकल जनरल लेंसेट में दावा किया गया है कि कोविट 19 से पहले शक्स की पहचान 1 दिसंबर 2019 को ही हो गई थी चीन की लापवाई से आज पूरी दुन्या में कहरा मचा हुआ है दोस्तों और अब सुनने में आ रहा है कि वहाँ सीपोड मार्केट फिर से शुरू कर दिया गया है जिसकी वज़े से कोरोना पहला है चीन के ये हरकत बहुत शर्मना को निंदनी है जहां पूरी दुन्या आज भी चीन के वज़े से हाहा कार मचा हुआ है जो वहीं उसने फिर से मौत की दुकान सजा ली है अगर आप भी हमारे बाद से जहमत हैं दोस्तों के इस खबर को एक लाइक जरूर दे साथी कमेंट कर अपनी राय भी शेयर करें हमारे साथ बने रहने के लिए आप सब इकता है दिल से धन्यवाद क्योंकि आप हैं तो हम हैं